नमस्कार! पूनम की आवाज चैनल में आपका स्वागत है. अपनी जिन्दगी में हमसे जाने अन्जाने में कई ऐसी गलतियां हो ही जाती हैं, जिसका बाद में हमें पच्चतावा होता है. जब हमें उस गलती का पता चलता है, तब तक बहुत देर हो चुकी होती है. तब तक हम बर्बाद हो चुके होते हैं. आखिर वो कौन-कौन सी गलतियां है, जो हमें पता नहीं है, और वो हमें बर्बाद करती जा रही है. चलिए आज इस कहानी में हम आपको उन गलतियों के बारे में विस्तार से बताएंगे. हम बताएंगे कि इनसान की कौन-कौन सी गलतियां है जो इनसान को बरबाद कर देती है यदि हमें अपनी बरबादी के कारण पता चल जाए तो हम अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं बहुत समय पहले की बात है एक नगर में एक धनी सेच रहा करता था उस सेच के पास सभी प्रकार की सुख सुविधा थी लेकिन उसकी कोई संतान नहीं थी संतान ना होने के कारण वो हमेशा दुखी और चिंतित रहता था फिर अचानक एक दिन उसे पता चलता है कि उसकी पतनी गर्भवती है ये जानकर वो बहुत प्रसन हुआ उसने अपनी पतनी का खूब ख्याल रखा उसकी हर जरूरत को पूरा किया समय बीतने के साथ एक दिन उसके घर पर एक पुत्र का जन्म हुआ सेच पुत्र के जन्म पर बहुत प्रसन था उसने पूरे नगर में मिठाई बंटवाई सेच ने उसके लालन पालन में कोई कमी नहीं छोड़ी देखते ही देखते उसका पुत्र बड़ा हो गया उसने उसे पुत्र को गुरुकुल भेजने का निर्णै किया ताकि वो पढ़ लिखकर एक विद्वान बन सके अभी उसके पुत्र की उम्र ज्यादा नहीं हुई थी, लेकिन सेट ने छोटी सी उम्र में ही अपने बेटे को शिक्षा ग्रहन के लिए गुरुकुल भेज दिया गुरुकुल में वो बालक अच्छे से शिक्षा ग्रहन करता है, अपने गुरु की सभी आज्याओं का पालन करता ऐसे में वो बालक धीरे-धीरे वहां का सबसे होनहार विद्यार्थी बन गया गुरुकुल में उस बालक ने सारे वेद पुरान और शास्त्रों का अध्यायन किया और बहुत बड़ा विद्वान बन गया गुरुजी भी उस बालक से बहुत प्रसंथ है, वो इस बात पर गर्व महसूस करते थे कि उनके इस शिष्यने छोटी सी उम्र में ही बहुत सारा ग्यान अर्जित कर लिया है लेकिन एक कहावत है कि समय कब बदल जाए, किसी को पता ही नहीं होता ऐसे ही एक दिन किसी प्राकृतिक आपदा की वजह से उसके माता-पिता की मृत्यू हो गई जब उसके माता-पिता की मृत्यू हुई, उस समय तक उस बालक की शिक्षा पूल नहीं हुई थी गुरुकृल में ही जब उसे बालक को ये खबर मिली की उसके माता-पिता अब इस दुनिया में नहीं रहे और उनका सब कुछ बरबाद हो चुका है तो उसे लगा की जैसे उसका तो सारा संसार ही खत्म हो गया हो ये दुनिया उसे व्यर्थ महसूस होने लगी उस बालक का इस सांसारिक मोह माया से मन उठ गया उसके बाद उस बालक ने निश्चे किया कि वो गुरुकृल से शिक्षा पूर्ण करने के बाद अपना संपूर्ण जीवन लोगों की भलाई में व्यतीत करेगा लोगों के जीवन के दुख और उनकी समस्याओं को कम करने की कोशिश करेगा कुछ समय बाद जब उस बालक की शिक्षा पूर्ण हो गई तो उसके बाद वो बालक संयासी बन गया और वो सांसारिक वस्तूओं और सुविधाओं से दूर हिमालय के जंगल में चला गया वहाँ जंगल में जाकर उसने लंबे समय तक तपस्या की तपस्या पूर्ण करने के बाद उस संयासी ने लोगों को शिक्षा देना आरंभ किया समय के साथ साथ उस सन्यासी की चर्चा चारों तरफ होने लगी दूर दूर से लोग उसके पास शिक्षा ग्रहन करने के लिए आने लगे और बहुत से लोग उनके पास अपनी समस्याओं का समाधान खोजने के लिए भी आने लगे सन्यासी सभी लोगों की समस्याएं बड़ी आसानी से सुलज़ा देता जिस वजह से वो पूरे राज्य में मशहूर हो गया था लेकिन जिस नगर में वो रहता था उस नगर का राजा एक क्रूर व्यक्ति था जब राजा को उस सन्यासी के बारे में पता चला तो उसने उस सन्यासी से मिलने का निश्चय किया एक दिन सुभर राजा अपने महल से निकल कर उस सन्यासी से मिलने के लिए चल पड़ा और फिर वो उस सन्यासी की कुटिया पर जाकर पहुँच गया राजा ने वहां पहुँच कर जब सन्यासी को देखा तो उसके चहरे पर एक अलग ही तेज था राजा उनके पास पहुंचा वहां जाकर उस राजा ने उस सन्यासी को प्रणाम किया और उनके पास बैठ गया और उनसे वारतालाप करने लगा तो उसे बड़ी अपार शांती का अनुभव हुआ वह राजा पहली ही मुलाकात से उसके व्यक्तित्व से इतना प्रभावित हुआ कि उसने इस समय से अच्छाई के रास्ते पर चलने की ठान ली वह मन ही मन सोचने लगा कि इतनी छोटी सी मुलाकात में ये सन्यासी मुझे इतना बदल सकता है तो अगर ये हमेशा मेरे साथ ही रहने लगे तो मेरी तो जिन्दगी ही बदल जाएगी यही सोचकर राजा उस सन्यासी से राजमहल चलने के लिए आगरह करने लगा राजा का आगरह सुनकर सन्यासी उसे मना नहीं कर पाया और वो राजमहल में चलने के लिए तयार हो गए फिर राजा सन्यासी को लेकर राजमहल की तरफ चल पड़ा राजमहल पहुँचने पर राजा ने सन्यासी का खूब आदर सतकार किया और उसके बाद राजा ने उस सन्यासी को एक शाही कमरे में भोजन करवाया भोजन करने के पश्चात सन्यासी ने राजा को धन्यवाद दिया और राजा से जाने की आज्या मांगी लेकिन राजा नहीं चाहता था कि सन्यासी वहां से जाए इसलिए राजा ने कहा कि महाराज आप हमारे बगीचे में जब तक चाहे तब तक रह सकते हैं आपको यहां पर किसी तरह की भी कोई असुविधा नहीं होगी आप जहां रहेंगे तो हमारी प्रजा को भी अच्छा लगेगा और हमें भी अच्छा लगेगा ये सुनकर सन्यासी महाराज ने राजा का प्रस्ताव स्विकार कर लिया उसके बाद राजा ने अपने सैनिकों से कहा कि सन्यासी महाराज के लिए बगीचे में रहने का, खाने का और वस्त्र, आदी का प्रबंध किया जाए राजा की आग्या के अनुसार सेवकों ने बगीचे में एक सुन्दर सी कुटिया का निर्मान कर दिया उसके बाद वो सन्यासी महाराज इस कुटिया में रहने लगे, सन्यासी की हर तरह की जरूरत का पूरा ध्यान रखा जाता था और समय पर उन्हें उनकी जरूरत की हर चीज मुहया कराई जाती थी राजा की हर समय यही कोशिशी होती थी कि सन्यासी महराज खुश रहे और वहां से जाने के बारे में ना सोचे सन्यासी को उस कुटिया में रहते कई साल बीथ गए और इस दोरान राजा ने उनकी खूब सेवा की परन्तु एक दिन राजा और रानी को किसी आवश्यक कार्य से बाहर दूसरे राज्य में जाना पड़ा उन्होंने एक सेवक को सन्यासी महराज की सेवा के लिए नियुक्त कर दिया परन्तु वो सेवादार राजा के जाने के बाद बीमार पड़ गया और अपने घर चला गया और फिर वो कभी वापस लोट कर नहीं आया सन्यासी महराज ने इसे अपना अपमान समझा और क्रोध में आकर उस राजा को खूब सुनाया और राजा से कहने लगा की हे राजन अगर कोई जिम्मेदारी तुम पूरी नहीं कर सकते तो वो जिम्मेदारी उठते ही क्यूं हो तब राजा ने सन्यासी महराज से क्षमा मांगते हुए कहा की हे भगवान यदि कोई मुझ से भूल हो गई हो तो मैं उसके लिए आप से क्षमा मांगता हूं मुझे आप क्षमा कर दीजिये और आप अपना क्रोध शांत कीजिये और मुझे बताइए की आखिर हुआ क्या है ये सुनकर उस सन्यासी ने कहा की तुम्हारे जाने के बाद मुझे जहां पर किसी ने भी भोजन नहीं दिया और मैं बहुत दिनों तक भूखा ही रहा मुझे यहां पर आकर कभी किसी ने पूछा तक नहीं की मैं किस हाल में हूँ ये सुनकर राजा ने सन्यासी महाराज से फिर सिक्षमा मांगी और कहा की महाराज आज के बाद ऐसी गलती नहीं होगी फिर कुछ समय बाद मामला शांत हो गया जब राजा और उसे सन्यासी के बीच में ये सारी वारतालाप हो रही थी तो उस समय रानी भी चुपके से उन दोनों का वारतालाप सुन रही थी और सब कुछ देख भी रही थी उसके बाद राजा ने उस सन्यासी को कोई भी शिकायत का मौका नहीं दिया उसकी खूब सेवा की कुछ दिनों के बाद राजा को फिर से किसी आवश्यक कार्य से अपने राज्य से बाहर जाना पड़ा लेकिन राज्या नहीं चाहता था कि इस बार उसके पीछे से सन्यासी महराज की देखभाल में कोई कमी रहे इसलिए इस बार राज्या ने राज्य से बाहर जाने से पहले अपनी राणी को कहा कि जब तक मैं राज्य में वापस नहीं आउन तब तक आप स्वयम सन्यासी महराज की देखभाल करोगी ये सुनकर रानी ने कहा कि जी महराज आप निश्चिंत हो कर जाए मैं सन्यासी महराज की अच्छे से देख भाल करूंगी उसके बाद रानी हर रोज भोजन बना कर सन्यासी महराज को भेज देती थी लेकिन एक दिन रानी नहाने के लिए चली गई और सन्यासी महराज को भोजन देना भूल गई सन्यासी ने काफी देर तक भोजन का इंतजार किया लेकिन जब भोजन नहीं आया तब सन्यासी सोच में पढ़ गया कि आज खाना क्यूं नहीं आया उसके बाद सन्यासी ने सोचा की वो खुद राज महल में जाकर देखेगा की आखिर अब तक खाना क्यूं नहीं पहुंचा ये सोचकर वो सन्यासी महराज महल में पहुंच गए जब वो महल के अंदर पहुंचे तब वहां उसकी नजर रानी पर पड़ी रानी के लंबे लंबे काले घने केस जो की उसकी कमर पर लहरा रहे थे उसकी कजरारी आंखें जो देखने मातर से ही घायल कर दे उसकी हिरनी जैसी चाल और रानी के इतने सुन्दर रूप को देखकर सन्यासी चकित हो गया रानी की सुन्दर्ता सन्यासी के मन में घर कर गई और वो वहां से बिना कुछ कहे ही अपनी कुटिया में लोट आया सन्यासी रानी के रूप की सुन्दर्ता को भुला ना सका और वो खाना पीना छोड़कर अपनी कुटिया में एक तरफ पड़ा रहा उसने कई दिनों तत कुछ भी नहीं खाया जिस कारण वो बहुत ज्यादा कमजोर हो गया कुछ समय के बाद राजा महल में वापस लोटे तो जब उसे सन्यासी महराज की ऐसी हालत का पता चला तो वो सीधे सन्यासी महराज के पास पहुँच गए और बोले की हे भगवान क्या बात है आपको क्या हो गया और आप इतने कमजोर कैसे हो गये मेरे इस राज्य में रहते हुए आखिर आपको किस बात की चिंता है और आप किसी गहरी सोच में डूबे हुए हो हे भगवान क्या मुझसे कोई भूल हो गई है तब उस सन्यासी ने कहा कि नहीं राजन आपसे कोई भूल नहीं हुई है ये सुनकर राजा ने कहा तो फिर आखर क्या बात है आप मुझे बताए मैं आपकी परेशानी जरूर दूर करूंगा ये सुनकर सन्यासी ने राजा से कहा कि हे राजन मैं आपकी रानी की अद्भुद सुन्दर्ता को देखकर उनकी सुन्दर्ता के फेर में पड़ गया हूँ और अब मैं रानी के बिना जिन्दा भी नहीं रह सकता सन्यासी महराज की यह बात सुनकर राजा हैरान हो गया और कुछ देर सोचने के बाद राजा ने उसे सन्यासी से कहा कि हे भगवान अगर रानी के कारण आपकी ऐसी हालत हो गई है तो मैं आपको रानी दे दूँगा राजा की के बात सुनकर सन्यासी बहुत प्रसन हुआ इसके बाद राजा सन्यासी को लेकर महल पहुँचे तो उस दिन राणी ने अपने सबसे सुन्दर वस्त्र और गहने पहने हुए थे राजा राणी के पास महल में पहुँचे और राजा ने राणी से कहा कि आपको इस सन्यासी महाराज की मदद करनी चाहिए ये बहुत कमजोर पड़ गए हैं और मैं नहीं चाहता कि किसी ज्ञानी पुरुष की हत्या का कलंक मेरे सिर पर लगे उसके बाद राजा ने राणी से पूछा कि क्या ये पाप आप अपने सिर पर लेना चाहती हैं राजा की यह बात सुनकर राणी ने राजा से पूछा की आखिर इस सन्यासी महाराज के दुख का कारण क्या है राजा ने राणी से कहा ये सन्यासी आपकी अद्भुत सुन्दर्ता के दीवाने हो गए है राजा की बात सुनकर राणी ने कहा कि महाराज आप चिंता मत करिए अब आप सब कुछ मेरे उपर छोड़ दीजिए मुझे पता है कि मुझे अब क्या करना है उसे ना तो आपके उपर हत्या का पाप लगेगा और नाही मेरे पवित्र धर्म का नाश होगा राणी की यह बात सुनकर राजा ने राणी को सन्यासी महाराज को सौप दिया उसके बाद सन्यासी राणी को लेकर खुशी खुशी अपनी कुटिया पर पहुँचे जब राणी सन्यासी की कुटिया पर पहुँची तो राणी ने सन्यासी से कहा कि महाराज हम इस जोपड़ी में नहीं रह सकते हमें रहने के लिए एक घर चाहिए राणी की यह बात सुनकर सन्यासी राजा के पास गया और राजा से जाकर कहने लगा की है राजन हमें रहने के लिए एक घर चाहिए सन्यासी महाराज की बात सुनकर राजा ने उनके लिए एक घर का प्रबंध कर दिया इसके बाद सन्यासी रानी को लेकर उस घर में पहुंचा जब रानी सन्यासी के साथ उस घर में पहुंची तो रानी ने सन्यासी से कहा कि महराज ये घर तो बहुत गंदा है और इसकी हालत बहुत खराब है मैं इस घर में नहीं रह सकती ये सुनकर सन्यासी फिर से राजा के पास गया और राजा के पास जाकर बोला की है राजन आपने हमें जो घर दिया है उस घर की हालत बहुत खराब है सन्यासी महराज की बात सुनकर राजा ने उस घर की हालत ठीक करवा दी उसके बाद फिर रानी उस घर के अंदर गई और नहा धोकर बिस्तर पर आ गई और फिर वो सन्यासी भी बिस्तर पर आकर बैठ गया उसके बाद रानी ने सन्यासी से कहा कि आपको पता है कि आप कौन है और आप अब क्या बन गए हैं आप एक महान सन्यासी थे, जिसके लिए राजा स्वयम, सारी जरूरत की वस्तुएं उपलब्ध कराते थे, जिसके पास लोग दूर दूर से ज्ञान ग्रहन करने के लिए आते थे, जो लोगों को सत्य की राह दिखाए करते थे, जो लोगों की समस्याओं का समाधान करते थे, जिनको सभी लोग एक सच्चा गुरू मानते थे, जिनकी सब लोग भगवान की तरह पूजा किया करते थे। आज आप वासना के गुलाम हो गए हैं। ये भी कहा जा सकता है कि आज आप वासना के कारण मेरे गुलाम हो गए हैं। रानी के मुख से अपनी सच्चाई सुनकर उस सन्यासी को एक जटका लगा और उसे महसूस हुआ कि वो तो एक सन्यासी है जिसने प्रण लिया था कि वो अपना संपूर्ण जीवन लोगों की भलाई में व्यतीत करेगा और लोगों के जीवन के दुख और उनकी समस्याओं को क करने की कोशिश करेगा वो तो ये सारी सुख सुविधाओं को छोड़ कर शांती की तलाश में जंगलों में चला गया था परंतु आज वो क्या कर रहा है और कितना बदल चुका है जब सन्यासी को सुध बुधाई और सच्चाई का एहसास हुआ तो वो पश्चाताप करते हु जोर जोर से रोने लगा और चिलाने लगा उसके बाद वो हाथ जोड़कर महाराणी से कहने लगा कि मुझे क्षमा कीजिये महाराणी मैं क्या करने जा रहा था मैं अभी आपको राजा को सौप कराता हूँ सन्यासी की यह बात सुनकर रानी ने सन्यासी से प्रश्न किया कि महराज मेरे मन में एक प्रश्न उठ रहा है खृपिया मेरे प्रश्न का उत्तर दीजिए रानी की बात सुनकर सन्यासी ने कहा कि महरानी कहिए आपका क्या प्रश्न है फिर रानी ने कहा कि महाराज जब आपको उस दिन भोजन नहीं मिला तो आप बहुत क्रोधित हो गए थे तब मैं आपका ये रूप पहली बार देखा था तभी से मैं आपके व्यवहार में परिवर्तन महसूस कर रही हूँ ऐसा क्यूं हुआ महाराज आखिर आपको इतना क्रोध क्यूं आया रानी की बात सुनकर सन्यासी ने रानी को समझाया कि जब मैं जंगल में था तो मुझे अपने लिए भोजन का प्रबंध खुद ही करना पड़ता था और मुझे समय पर भोजन भी नहीं मिलता था लेकिन जब मैं महल में आया तो महल में आने के बाद मुझे सारी सुख सुविधा मिली और फिर धीरे धीरे मैं इन सुविधाओं का आदी हो गया मैं सुख सुविधाओं के मोह में फंस गया मुझे इसके प्रती लगाव उत्पन हो गया और फिर मुझे इसको पाने का लालच उत्पन हुआ और एक समय आया, जब मुझे लगा, ये सब पाना तो मेरा अधिकार है जब उस दिन मुझे भोजन नहीं मिला, तो मेरे अंदर क्रोध उत्पन हुआ, जिसे मैं रोख नहीं पाया फिर सन्यासी ने कहा कि, महरानी सच तो ये है कि, अगर इच्छा पूरी ना हो, तो क्रोध उत्पन होता है, और अगर इच्छा पूरी हो जाए, तो लालच बढ़ जाता है सन्यासी ने रानी से कहा कि, महरानी जहां पर रहते हुए मेरी सभी इच्छाएं पूरी होती रही, और ये इच्छा की पूर्ती ही, मुझे वासना के द्वार तक लेकर आई, और मैं आपके प्रती आकर्शित हो गया इसके बाद वो सन्यासी रानी को लेकर राजा के पास गया, और राजा से क्षमा मांगते हुए बोला कि, राजन मुझे क्षमा कर दीजिए मुझे अपनी गलती का एहसास हो गया है, ये लो आपकी रानी, मुझे ये सब नहीं चाहिए मैं अपनी इच्छा के वशिभूत होकर गलत कार्य करने जा रहा था, और अपने जीवन को बर्बाद कर रहा था, लेकिन अब मुझे अपनी गलती का एहसास हो गया है, और सब कुछ समझ आ गया है उसके बाद उस सन्यासी ने कहा कि, हे राजन, मनुष्य की बर्बादी का कारण उसकी चार आदतें बनती हैं दुनिया के हर एक व्यक्ति के अंदर यह चार अवगुण होते हैं, लेकिन जो व्यक्ति इन पर नियंत्रण पा लेता है, वो दुख और परेशानियों से बच जाता है जो व्यक्ति इन अवगुणों पर नियंत्रण नहीं कर पाता वो बर्बाद होने के कगार पर पहुंच जाता है ये सुनकर राजा ने कहा कि महराज आप मुझे वो आदतें बताए जिससे की मनुष्य की बर्बादी हो जाती है फिर सन्यासी महराज ने राजा को मनुष्यों को बर्बाद करने वाली आदतों के बारे में बताना शुरू किया सन्यासी ने कहा कि हे राजन मनुष्य को बर्बाद करने वाली पहली आदत है इच्छा इच्छा ही दुनिया के हर एक व्यक्ति के अंदर सबसे पहले अवगुण होता है वास्तव में देखा जाए तो इच्छाएं मनुष्य के जन्म लेते समय से ही जुड़ जाती हैं तो फिर एक सर्व सामान्य मनुष्य के लिए इच्छाएं ना करना ये तो बड़ा ही मुश्किल काम होता है और लगभग नामुमकिन भी मनुष्य की इच्छाओं का कहीं भी अंत नहीं है उसकी एक इच्छा पूरी होती नहीं है कि तुरंथ दूसरी इच्छा जन्म ले लेती है इसलिए मनुष्य के मन से इच्छाओं को पूर्ण रूप से समाप्त करना तो बिलकुल भी संभव नहीं है हाँ, लेकिन इच्छाओं को नियंत्रण में रखना जरूर संभव है इच्छा सभी दुखों की जन्नी होती है जो व्यक्ति अपनी इच्छाओं को नियंत्रण में नहीं रख पाता वो जीवन के किसी भी क्षेत्र में सफल नहीं हो पाता इसलिए राजन जब हम अपनी इच्छाओं पर नियंत्रन पा लेते हैं तो हम अपने मन पर भी नियंत्रन पा लेते हैं जब हमारा मन हमारे बस में होता है तो हमें सुख ही सुख की प्राप्ती होती है फिर जो हम चाहते हैं, हमारे साथ वही होता है, जिसका मतलब है कि मनुष्य यदि अपने जीवन में सुख और शांती चाहता है, तो उसे अपनी इच्छाओं का त्याग करना चाहिए इच्छाएं वही करो, जिन्हें हम पूरा कर सकते हैं, जिन इच्छाओं की पूर्ती करना हमारे लिए संभव है, उनके बारे में विचार करने से भी दुख ही मिलेगा, क्योंकि इच्छाओं से ही कामनाएं उत्पन होती हैं, और कामनाओं की पूर्ती ना होने पर दुख, अ शान्ती और सोग उत्पन होता है। फिर सन्यासी कहता है कि हे राजन मनुष्य को बरबाद करने वाली दूसरी आदत है कामना। कामनाओं का जन्म हमारे मन में उठने वाली इच्छाओं से ही होता है जिस प्रकार इच्छा का कोई अंत नहीं होता और मनुष्य इच्छा के जाल में फस्ता ही चला जाता है ठीक उसी प्रकार वासनाओं और कामनाओं के वशिभूत होकर मनुष्य को कुछ भी नजर नहीं आ इच्छा करना कोई बुरी बात नहीं है लेकिन इच्छा का रूपांतरण जब कामना में और कामना का रूपांतरण जब हवस में हो जाता है तो फिर जरूर ऐसी किसी इच्छा का मन में आना ही गलत है जो मनुष्य को गलत रास्ते पर भी लेकर जा सकती है क्योंकि एक बार यदि मनुष्य इस प्रकार की इच्छाओं के माया जाल में फंस जाता है तो फिर बस फस्ता ही चला जाता है और अंतत उसे दुख और अशान्ती ही मिलती है इतिहास में आज तक जितनी भी लडाईयां हुई हैं उनका सबसे बड़ा कारण स्त्री को पाने की इच्छा ही रही है स्त्री के प्रेम में वशीभूत होकर राजा महराजाओं ने आज से पहले बहुत सारे युद्ध किये हैं रावण इस संसार में सबसे ज्यादा बुद्धिमान व्यक्ती था लेकिन उसने भी माता सीता की सुन्दर्ता के फेर में आकर अपना सब कुछ बरबाद कर लिया उसकी मृत्यू का कारण एक स्त्री ही बनी थी कई राजा महाराजा तो युद्ध में इसलिए हार गए क्योंकि वो लोग स्त्रीयों से रास लीला रचने में ही रह गए इश्वर ने तो स्त्री की उत्पत्ती इस संसार को बढ़ाने के लिए की है लेकिन आजकल लोगों ने इसे अपनी वासना का साधन बना लिया है अपने मनोरंजन का साधन समझने लगे हैं और जब उन्हें अपना यह मनोरंजन नहीं मिलता तो वो पागल हो जाते हैं और ना जाने क्या क्या कर बैठते हैं इसलिए है राजन जितना हो सके उतना वासना से दूर रहना चाहिए फिर सन्यासी कहता है कि है राजन मनुष्य को बरबाद करने वाली तीसरी आदत है क्रोध मनुष्य का मूल स्वभाव है कि जब उसके मन की इच्छाओं की पूर्ती होने लगती है तो वा और इच्छाएं करने लगता है और जब उसकी छोटी छोटी इच्छाएं आसानी से पूरी होती जाती हैं तो धीरे धीरे वा उनसे थोड़ा और बड़ा सोचने लगता है और इसी तरह बड़ा सोचते सोचते वो बड़ी बड़ी और अमर्यादित इच्छाएं करने लगता है और जब उसकी वो इच्छाएं पूरी नहीं होती तो फिर उसके मन में क्रोध उत्पन होता है। क्रोध पर उसका नियंत्रण नहीं होता, जब क्रोध पर उसका नियंत्रण नहीं होता, तो फिर वो क्रोध में आकर कई गलत निर्णय ले लेता है। क्रोध के कारण मनुष्य के कई बने बनाय काम भी बिगड़ जाते हैं। जब मनुष्य के भीतर क्रोध उत्पन होता है, तो वो अंदर से बहुत कमजोर हो जाता है। एक कमजोर मनुष्य कुछ भी नहीं कर सकता, उसे कभी भी सफलता हासिल नहीं हो सकती। क्रोध हमारे भीतर तनाव को उत्पन करता है, और अगर एक बार हम तनाव में चले गए, तो हमारा पूरा जीवन बरबाद हो जाता है। क्रोध से अशान्ती और अशान्ती से दुख उत्पन होता है। फिर सन्यासी कहता है कि हे राजन मनुष्य को बरबाद करने वाली चौथी आदत है लालच। लालच पैदा होने का कारण हमारी महत्वा कांक्षाएं होती है। हर एक व्यक्ति अपने जीवन में सुख, सम्रिध्धी और जश की कामना तो करता ही है लेकिन जाने अंजाने में उन्हें पूरा करने के लिए वो लालच करता है और लालच में पढ़कर हम बहुत से लोगों का बुरा कर देते हैं। हर व्यक्ति उचे से उचा पद पाना चाहता है। लेकिन इस होड में वे सभी अपनी सुख, शान्ती को भी दाव पर लगा देते हैं। हर मनुष्य के जीवन में कभी ना कभी ऐसे अवसर अवश्य आते हैं। जब वो लालच कर बैठता है और अधिक पाने की लालसा में, वो कुछ ऐसा कर बैठता है, जिससे जो उसके पास था, वो उसे भी गवा देता है। यदि हम दूसरों को देखकर उनके पास जो है, उसे पाने की इच्छा करेंगे, तो जो कुछ भी हमारे पास है, उसकी कदर ही नहीं कर पाएंगे। ये बात बुरी जरूर लग सकती है, लेकिन ये सच है कि हर इनसान के पास उसकी क्षमता और योग्यता के अनुसार ही सब कुछ होता है। हे राजन लालच का फल सदैव बुरा होता है, जो व्यक्ति लालच करता है। वो काम्याबी से कोसों दूर रहता है, क्योंकि एक न एक दिन लालच का दुश्परिणाम सामने आता ही है। अगर हम समय रहते ही लालच को त्याग दे और उसके फेर में ना पड़े, तो हम एक सफल व्यक्ति अवश्य बन सकते हैं। फिर अंत में सन्यासी राजा से कहता है कि, हे राजन, अगर मनुश्य इन सभी बातों को छोड़ देता है, तो उसे जीवन में सफल होने से कोई नहीं रोक सकता। जो इन आदतों को नहीं छोड़ता, उसे जीवन में बरबाद होने से कोई नहीं रोक सकता। मैं एक सन्यासी होकर इसके फेर में पढ़ गया था, तो सामान्य मनुष्य तो इससे बच ही नहीं सकता। इन सभी का एक ही जवाब है। इन स्थितियों पर नियंत्रण करने के लिए द्रिड निश्चय, संयम, मन की सुचिता, सहिशनुता, सहानुभूती और संतोश जैसे प्रहरियों की आवशक्ता जान पड़ती है। यह ऐसी प्रवृतियां हैं, जो व्यक्ती को उचित कर्तव्य करने को मार्गदर्शित करती हैं। इससे वो अपने मन में उठने वाली अनैतिक और अमानविय इच्छा का दमन करने में सक्षम हो जाता है। आत्म नियंत्रण और आत्म सयम रखने से हम अपने आप पर ही सयमित हो जाते हैं और अपनी इच्छाओं और कामनाओं को भी काबू में रख सकते हैं। यदि हम उन बातों की इच्छा करें, जो हमारे बस में हो, तो हम उन्हें पूरा भी कर सकते हैं, और हमें दुखी भी नहीं होना पड़ता। इसलिए हे राजन, मनुष्य को इन आदतों से हमेशा बचना चाहिए। अगर आपको हमारी यह प्रस्तुती अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कहानी को अंध तक सुनने के लिए आपका धन्यवाद।